हाई हाई ये लो तुम्हारी नोट बुक ले आया हूँ लो रख लो बहुत दिनों की बाद मिल ली है कोई बात नहीं इस बुक की वज़े से हमारे बीच फ्रेंशिप हो गई सच कह रहे हो मुझे भी इस बात की बहुत खुशी है ये क्या आज क्लास में कोई नहीं हाँ कोई आया क्यू नहीं अभी 8 बज रहा है ना अच्छा ये बात है हम क्लास में पहले ही आ गए येस वन सेकेंड रहने दो इसे तुम अपने ही पास रखो ये जुबान की बात है नोट बुक दी ना अब ये लो क्या रहे, इतनी जल्दी कैसे क्लास में आ गया, कुछ परसनल है क्या है यह, वो फोन ही दर दे अबे दे ना ए बिंदा, फोन दे दो क्यों दे दू फोन, ठीक है दे दूँगा, लेकिन बदले में तुम क्या दोगी हेई, क्या बात कर रहे हो, मैनर्स नहीं है तुम्हे नहीं है, तुम सिखाएगा क्या चलो हर्शिता हेई, बात कर रहा हो न, बीच में कहा जा रही है हाँ छोड़ो, उसने पकड़ा तो बुरा नहीं लगा, तो मेरे पकड़ने पे बुरा क्यों लग रहा है पहले उसको छोड़ने के लिए बोल, फिर मैं भी छोड़ दूँगा क्या है बेर अरे भाई, मारीस जब दा चोड़ों, क्या कर रहे हो? पसक्रों बिन्दा छोड़ों अरे छोड़ों से चोड़ों से क्या कर रहे हो बिन्दा छोड़ों से, मत्तर रो से, रुक जाओ कर दा इस पतेजया है, बिन्दा क्या कर रेयरा किता है धुर ठाहिए ही, पाप मार ठोलो 푼 पह शोड़ी है जाने दो है, है तौर डाहिए ही खोड़ उसे तो खोड़ इंद नाम ценों उद्म neural दो च्छोड़ मत लडाई करोٰ है खोड़ खोड़ाई करो ऊर्रे नाम कुल ड़े खोड़े उसे तुम लोग वहाँ क्या कर रहे थे? आठ बजे तुम लोग वहाँ क्या कर रहे थे? मुझे जवाब चाहिए! जब क्लास नौ बजे स्टार्ट होती है तो नौ दस, नौ पंद्रह और तुम में से कई तो ऐसे हैं जो साढ़े नौ बजे क्लास आते हैं तो ये बताओ कि तुम वहाँ आठ बजे क्लास में क्या कर रहे थे? तुम वहाँ जगडा क्यों कर रहे थे? कभी सर्व? हाँ, हाँ ये देवी का मेडम हाई है सर क्या है ये? क्या आज कल आप इस्टूडेंट्स को आठ बजे ही छोड़ देती हैं? वो… क्यो भाई? ये सब क्या हो रहा है? ऐसी बात नहीं है सर तो कैसी बात है बताओ स्टुडेंट्स कहां जा रहे हैं क्या कर रहे हैं इस बात के तुम्हें चिंता नहीं है बैठ कर फोन चलाते रहते हो क्या नहम क्या है हर्शिता सर और गाउं राजमंद्री और तेरा करीम नगर करीम नगर सर करीम नगर राजमंद्री क्यों रे बिंदा सर बात क्या थी साइलेंस इस नोट दा आंसर इतने सालों से कॉलेज की रेपिटेशन को बचाते आ रहा हूं और तुम लोग पढ़ाई करने के बजाए लड़ाई जगड़े कर रहे हो क्यों? चरबी जादा हो गई है क्या? मेरे बारे में पता है न? अब ही क्या भी टीसी दे कर भिज़वा दूँगा सिर्फ इतना ही नहीं कंड़क्ट सर्टिफिकेट में बैग लिख दूगा फिलिश, जिन्दिगी खतम लिख दू क्या? सर, हमें कुछ नहीं पता सर हम लोग वहाँ से जा रहे थे तो राम और हर्शिता पहले से ही क्लास में बैठे हुए थे और सर वहाँ पर ओके, ओके, I understand क्या कर रहे थे तुम लोग वहाँ? सर, मैंने हर्शिता की नोटबुक ली थी वो देने के लिए गया था हाँ सर मतलब I think something is going wrong क्या की बाम अगा just फ्रेंडों अष्ड़ हुए Ini सर टूम दूना पीयच में कुछ तो गड़बड है आसा नहीं अप्राइ सर मैं इसे नहीं मानता आँ मैं इंसर सच्छ। है सच्मने कुछ नहीं इंसर सर सच में कुछ नहीं है सर मैं कह रहा हूँ ना कुछ है सर कुछ नहीं है सर हाँ है येस है we have something हाँ हमारे बीच कुछ है मैं राम से प्यार करती हूँ राम से शादी करूँगी और राम के साथ ही मेरे बच्चे होंगे वाट क्या कर लेंगे सर आप ज्याद से जादा टीसी दे देंगे इन सब चीजों के लिए मैं तयार हूँ I'm ready for anything and everything सर हैदराबाद के लिए टिकेट वहाँ उस तरफ मिलेगा इससे पहले तो यहीं कहीं मिलता था ओके अंदर आईए ठीक है ये सीट मेरी है आपका 25 नमबर है सर पीछे जाएए ओ सर यहाँ पर आईए अच्छा वो है यही है आपके सीट बैग यहाँ पर रख दीजे थैंक यू आपे हैदराबाद जा रहे है नहीं सर वो मूफली बीचने वाले आएंगे न तो खरीद कर खाने के लिए आया हूँ हाँ बेटी हाँ पापा निकल गया बस में बैठा हूँ ठीक है समल कर आना ठीक है समल कर आऊंगा तुम अपना ख्याल रखने है हाँ ठीक है रखता हूँ बाई मेरी बेटी है नाराज हो गए क्या मुझे मजाग करने की आदत है सफर आराम से कटेगा आप बुरा मत मानियेगा एक मिनट हाँ खा लूँगा बीच में कहीं बस रुकी तो खा लूँगा तुम खा लो ठीक है ना हाँ ठीक है ठीक है ठीक है बाई फिर से बेटी ने फोन किया वो हैदरबाद में पढ़ती है सर पता आने आज कल के बच्चे अपने आपको क्या समझते हैं ऐसा लगता है जैसे हमको कुछ पता ही नहीं है बस साफधानी वरतने के लिए कहते रहते हैं हाँ बेटी वाटर वाटर बाटल तुम्हां घर से लेकर निकला था रख लिया है तुम फिक्र मत करो ठीक है ठीक है राइट बेटी थी अपकी हमसे दूर हैदराबाद में पढ़ रही है ना फिक्र करती है बेटी की उमरे 7 साल की होगी ना अरे 7 साल की नहीं है सर 17 साल की है वो आप ऐसा कह सकते हैं कि उसके साथ मेरा रिष्टा 18 सालों से है आप ग्या सर बेटी को पैदावे सिर्फ 17 साल हुए है तो अठारा सालों का रिष्टा कैसे हो सकता है? है ना? जब से वो अपनी मा के पेट में थी, तब से उसके साथ रिष्टा है रंगारेश्वर कैसे हो? बढ़िया है पापा, पापा मेरी लाडली बेटी पापा क्या लायो? दाजर लेकर आया हूँ, ठीक है ना? चलो, आजाओ, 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 आजाओ जाकर दादी के पास बैठो धनिया थोड़ा सूख गया है, उसे भिगा दो हॉस्पिटल गई थी क्या? हॉस्पिटल गई थी क्या? पूछने पर जवाब क्यों नहीं दे रही है मा? डॉक्टर ने क्या कहा? और क्या कहेंगे? कहा बच्चा और मा सही सलामत है अरे ये तो खुशी की बात है ना? शकल ऐसी बना रखी जैसे कोई मर गया हो इसमें क्या खुशी की बात है? फिर से लड़की ही है अरे क्या फर्क पड़ता है मा? सही सलामत है ना? फिर से लड़की हुई तो क्या हुआ? इससे पहले भी तो लड़की पैदा हुई? दोबारा गर लड़की होगी तो क्या अच्छा होगा? वन शागे बढ़ाने के लिए लड़का चाहिए होता यह तो तुझे पता है na मा, उसके बार भी लड़का ही पैदा होगा, इसकी क्या गारिंटी है लड़की हो या लड़का खून तो मेरा ही है न मा, मुझे बच्चे चाहिए, लड़की हो, लड़का क्या फर पड़ता है? अरे पगले, कल कोई लड़कियां शादी करके अपने ससुराल चली जाएंगी, फिर तुझे सम्हालने माला कौन होगा? आज मैं खुश हूँ क्योंकि तू मेरे साथ है, तेरे भले के लिए ही कह रही हूँ, वैसे भी दुनियादारी के बारे में तुझे पता ही क्या है, मैंने बहुत दुनिया देखी है, इसलिए समझा रही हूँ, अभी भी समझ जाएंगी, बटो, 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 मा, कल मुझे खाना देने वाला नहीं होगा, इसलिए मैं आज बच्ची को मार दूँ क्या, मैं आपका बेटा हूँ मा, यही नहीं, अगर मेरी पांच बेटिया भी हुई, तो मैं उन्हें खुशी से पालूंगा, बड़ी होने के नाते, जो कहना था, मैंने कह दिया, अगर नहीं सुनना तो तेरी किसमत, आपकी बेटी से ज्यादा मैनस तो आप में दिखाई दे रहे हैं, येस मैड़म, आपके सामने की चेर्स खाली पड़ी है ना, तो बैट जाएए, नो मैड़म, मैंने कहा ना, बैट जाएए, ये तो मुझे भी पता है, पर इसके अंदर क्या है, मार्क्स मैड़म, मतलब कितने हैं, मतलब मैड़म, मैज, साइन्स, सोशल, इंग्लिश, किसी भी सबजेक्ट में पासिंग मार्क्स हैं क्या, कम से कम इसे हिंदी में तो पासिंग मार्क्स लाने चाहिए ना, ओके मैड़म, खयाल रखूँगा, दोबारा ऐसा ना होगा, क्या खयाल रखेंगे, अटेंडेंस भी ठीक नहीं है इसकी, किसी न किसी बहाने से रोज छुट्टी लेती रहती है, मैड़म, दोबारा ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, अगर दोबारा ये सब रिपीट हुआ, आप फिकर मत कीजे मैड़म, अब से हफ्ते में सातों दिन आएगी ये, सॉरी, संडे हॉलिडे है न, छे दिन स्कूल आएगी मैड़म, ओके, अब आप जा सकते हैं, ओके मड़म, डादी, दोबारा गेम्स, फिल्म्स, गाने, ऐसा कुछ कहा तो देखा, आपके वज़ा से प्रिंसिपल के सामने सर शुकाना पड़ रहा है, तो बारा से अगर आप आप आफिस से लीव लेंगे, तो मैं चप नहीं रहूंगी, संडे को भी आपको आफिस जाना पड़ेगा, मेरी पूरी स्टडी साब डिस्टरब कर रहे हो, अरे, मैंने क्या किया है, यह सब आपके वज़े से, आपके वज़े से हुआ है, मैंने, हेलो, एक बार तो मुझे उस पर बहुत ज्यादा गुस्सा आया, इसमें क्या है सर, उसने कोई गलत ही कियोगी तो आपको गुस्सा आ गया, नहीं, उसने कहा स्कूल जाना है, स्कूल जाने में गलत क्या है, शह, पागल हो क्या, वो स्कूल जाएगी तो मैं किसके साथ खेलूँगा, तो, आपने उसे स्कूल नहीं भेजा, आप सच में पागल हो, अगर वो तब स्कूल नहीं जाती, तो आज कॉलेज बे होती क्या वो, क्या हुआ इतना लेट कैसे, साइकल पंचर हो गई थी, हर रोज कोई ना कोई बहाना करके लेट करती है, ये टेस्ट करो, नहीं, तुम्हारी तरह छोटी बच्ची नहीं, मैट्स का हूंवर कंफ्लीट हो गया क्या तुम्हारा, मेरा अब तक हुआ नहीं, हाँ पर तू चेक कर ले ना, क्या है, रोज मुझे देखकर कमेंट करते हो, क्यों, उसकी तरफ क्यों देखते हो, मेरी तरफ क्यों नहीं देखते, मैं सुन्दर नहीं हूं, क्या, हमें इनसे क्या ले ना देना, चलो यहां से, तुझ में ऐसा क्या है, जो मुझ में नहीं है, अरे जाने देना वो सब नहीं तुझे अभी बताना पड़ेगा दादी मा मुझे में कुछ कमी है अकल की कमी है सच में तुमसे पूछना ही बेकार है अरे आउना प्रियुक गुल crítगको त॥ जया ए वे था क्ना पूछना आउनका पूछना आउनका आउनका मुझे आउनका रसी नहीं अ जारे को सुआनतिता वानका आईनकाigation बहुँ थर क्या हूँ आरे क्यों लेके जा रही है बता ना हर्शिता मुझे घर में बहुत काम है कहां जाना है बताओ तो क्या लड़की है तू खीक से बैठो ना अरे यहां पर क्यों लेकर आई है एक्सक्यूज मी गायनकलॉजिस्ट है क्या सौरी मैडम आज फीमेल डॉक्टर नहीं बस मेल डॉक्टर है क्या हुआ है कौन है नाम बताएंगे प्लीज वन सेकंड महिश सर है श्रीकान सर है सुबबराव सर है और रमेश सर भी है का अपॉइंट्मेंट दीजिए ओके मैडम रूम नंबर थ्री में जाहिए ओके अले क्या हुआ कि बताईए क्या परेशानी है पता ना प्रॉबलम किसको है आपको या आपको मुझे है हां तो आप ज़रा बाहर वेट किजिए ये बताने में थोड़ा हिच्क पाना नहीं चाहिए बताओ क्या प्रॉबलम है वो वैसे अभी वो थोड़े चूटे है ना चूटे हैं आख है ओके आइंड़स्टेंड एक्चुली उन्हें बिक साइज में लाने के लिए ट्रीटमेंट हो सकता है लेकिन थोड़े हेल्थ इसूज आएंगे तो ये रहेगा कोई बात नहीं दूसरा ओप्शन है क्या है मतलब अभी मार्केट में मिलते हैं रेडी मेड नेच्टरल दिखेंगे किसी को पता नहीं चलेगा तो आपको जिस साइज का चाहिए उस साइज का आपको मिल सकता है वो आपको मेडिकल स्टोर में जाएंगी तो मिल जा क्या बात है आज तु बहुत खुश लग रही है पता लगाओ देखते हैं मुझे नहीं पता तुम्हीं बता यह क्या बाई यह कैसा बदलाव है बदलाव है प्रकतिकानिया में बाई आपको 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 कर दो कर दो हाँ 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 ठीक है ठीक है माँ खाने के लिए कुछ बना है क्या? टाइम हो गया है ना स्कूल नहीं जाना है क्या? अज भाईया कॉलेज आ रहे है ना? मतलब अगर वो कॉलेज जाएगा तो तू स्कूल नहीं जाएगी क्या? चल ठीक है, सारे कप्रे ठीक से रख दिया है ना? हाँ, कपके? मा, ये क्या है मा? बैग में सारे कप्डे क्यू नहीं है? क्या होँ भाहिया? सारे कप्डे नहीं है मा? अपनी बहन से ही पूछ ले, इसी नहीं सारे कप्डे रखे हैं सारे कप्डे तो यही है? कहां सारे हैं, जादा मत बुलाँ अगर मैं सारे कप्डे रख दूँगी तो आप भी पापा की तरह लोट कर नहीं आओगे पापा हमारे लिए ही तो वहां मेनद कर रहे हैं इस साल जरूर आएंगे वो, तुम दुखी मत हो और मैं तो यहां आता रहूंग ना, परिशान मत हो चलता हूं मा, बसका टाइम हो गया, निकलता हूं ठीक है बेटा बाई मा मन लगा कर पढ़ाई करना हाँ बेटा अपना ध्यान रखना हाँ, और खाने समय पे खा लेना ठीक है बेटा बेटा, समभल कर जाना, ठीक है मत रोको से यार, गाहूं से कॉलेड जा रहा हूं यह सोचकर मुझे बहुत दुख हो रहा है मुझे तो रोना भी आरा यार पहले बार हम लोग गाहूं छोड़के जा रहे हैं तो यह सब तो होना ही है चलो चलते हैं वो कहा से लाया? अरे यह मेरा है मुझे दे यार नहीं मैंनें हैं नहीं में दोगा क्या नहीं पिल थार्ण घर्ण के कि अध्याय ऐ है अजगे यार 17 नंदट्ट्र इस अध्याँ तुम्हारा आएडी काट है सर वो दिखाओ मुझे हाँ होस्टल में भूल गया सर क्या कहा भूल गया अलजाइमर हुआ है क्या हाँ एई जी सर ओ पी भवन इंटर सेकेंड यर जिस कार्ट के बारे में तुम बोल रहे थे भूल गया वो तो यहां मिल गया यह वही है न सो हॉस्टल में कार्ट भूल गये यह बात जूट थी न नहीं नहीं सर तो फिर यह कार्ट तुमने कहां खोया था और यह मेरे हाथ में कैसे आ गया जरा बताओ सर यह कार्ट कहां गुम हो गया मुझे सच में इस बारे में कुछ नहीं पता है नहीं पता नहीं सर मैं बताओं क्या सर क्लास मिस करके और इस बात का ध्यान रखते हुए कि ये किसी को पता ना चले वाडन की नजरों से बच कर तुम बगल के ग्राउंड में क्रिकेट खेल रहे ले तो ये वहीं गिर गया था सर मैं वहाँ पर नहीं गया था पता नहीं ये काड वहां कैसे पहुचए है sir यह शूर यह सर यह शूर यह सर है यह सर सर यह क्या है गरकेट बैठ है यह कहां मिला पता है तुमें शर मुझे नहीं पता यह तेरे रूंड तुने दूसरी बार जूठ बोला अब तो उससे बात करके कोई फायदा नहीं अपने पैरेंट्स को लेकर आ सर सर प्लीज सर ऐसा मत कीजिए स्टाफिक रोने से मुझे बहुत चीड है इस कॉलेज में बच्चे अड्मिशन लेते हैं रैंक लाकर आइंस्टेन और न्यूटन बनने के लिए ना कि यहां पर तेंदूलकर और गांगुली बनने के लिए यह स्पोर्ट्स कॉलेज नहीं है जो तुम बेवजा का खेल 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 रहो इस इस रैंकर कॉलेज I want only ranks इस इस नंबर वन कॉलेज Always I want to be नंबर वन कॉलेज इन दिस स्टेट अंडर्स्टेंड हाँ रोको रोको यही रोक दो आज़ा बेटा आओ आज़ा सर जैन सर रख लो तुम एक बार इस कॉलेज में एडमिशन हो गया ना तो पीजी करके बाहर आना यही रुको बेटा सर न्यूज जोइनिंग है इस काउंटर पर सर अप्लिकेशन यह लेजी सर सुनिए यह अप्लिकेशन जरा अप्लिकेशन भरना है यहाँ स्टूडेंट का नाम और यहाँ साइन करके दे दीजिए ठीक है थैंक्यू सर हाँ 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 सर यह लीजी अप्लिकेशन सब हो गया बिटी अप्लिकेशन फॉर्म भर दिया मैंने वो तुम्हें क्लास दिखा देंगे ठीक है ना मैं अब जाओं डरने की जरूरत नहीं है चलता हूं बिटा ओके पापा पापा हाँ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ बिटी पापा फिर कभाओंगे जब बुलाओगी तब आ जाओंगा मैं रात में राजमंडरी से बस में बैठ गया तो सुबह तक हैद्राबाद पहुँच जाओंगा हाँ पर कल उतरते ही फोन करके मुझे बुला मत लेना मुझे कोई परिशानी नहीं है पर तेरी मा शांत नहीं रहेगी हम दोनों को थपड़ लगाएगी समझ गई ठीक है न अब मैं चलू रोना मत बाई स्माइल कर लिया था क्या हरण यह को लेख यह वही है सर एक एडमिशन फॉम दीजे और हॉस्टल का भी दो और दीजे न यह ले यह ले पैन यह न मेरा भी फिलप कर दे न या तो तू क्या करेगा मेरी राइटिंग इतनी अच्छी नहीं है या कोई देखने वाला नहीं है कुछ नहीं होगा चुप रहा अरे दो फिलप कर दे यार बस करो तुम दो मुझे दो मैं फिल कर दूँगा प्लीज यार मेरा फिलप कर दे पहले मेरा कर दे अपना फॉम पहले फिलप करा रहा है देख लूँगा तुझे तेरी डेट ओफ बर्त क्या है 16 जून 1986 26 & अर्चप मेरा बर्टे है अरे है इसेऔर, सिस्टिन नयीर सिवेंटी निए सेवेंटी मैंद, सिस्ट्पेन है अरे शोर क्यों में अर्या क्यों शोर कर रहा है जयार यह बोल रहा है हम हे हम मेरा पैन कहा गया हम पैन अरे पैन कहा चला गया हे वहाँ देख हम इत्स माई पैन यह मेरा पैन है चलो चलते है क्या हुआ न्यू एड्मिशन हो हाँ यह है तुम्हारा बेड थांक्यू हाई मेरा नाम हर्शिता है हाई सरिता यह गीता हाई हाई और यह रोहिनी हाई कहां से हो राजमंडरी से हो और तो यह हैदराबाद लोकल से है मैं गुंटूर की हूँ और यह कर्नूल की ओके गाउं से कोई फरक नी पड़ता हम सबी हॉस्टल में मिले यही बहुत है बस तुमसे एक साल पहले ही mai यहाँ आ गई थी पर तुम्हे एक बात बतानी है एई क्या बात बतानी है तुम्हें इसी मैं कौन हूँ तुम्हें पता ही होगा न मेरा नाम देव muito हॉस्टल wheniden हूँ मैं रूस की बहुत पकी हूँ यहां के सीनियर्स यह बात अच्छे से जानते हैं और तुम जूनियर्स यह बात अच्छे से समझ लेना अगर मेरी नजरों में धूल जोकने की कोशिश की या अगर मुझे बताये बिना यहां से बाहर जाने की कोशिश की तो फिर तुम्हारी मौत पक्की खास कर वो इस से दूर रहना आसपास में हॉस्टल्स ही है पाकिस्तान और इंडिया बॉर्डर के गेट की तरह हमारे और उनके बीच में एक दिवार है बी कैफुल हाँ हर्शिता हलो पापा कैसी हो बिटी मैं बिल्कुल ठीक नहीं हूँ, यहां का हॉस्टल का खाना बहुत ही बिकार है अच्छा, मैं तुम्हारी माँ से बात कराता हूँ, रुको हलो पापा बोलो बिटी पापा आप कब आओगे, मुझे तो यहां नर्क जैसा लग रहा है तुम्हें देखे बिना मैं भी नहीं रह पा रहा हूँ, दो दिन में आ जाओं मैं कल भी आपने यही बोला था, मुझे यह हॉस्टल पसंद नहीं, आप कहो तो मैं गाउं में पढ़ लूँगी अच्छा, ठीक है अच्छा, ठीक है पतंग उड़ाना कोई गुना है क्या, बस मज़े के लिए उड़ा रहा है अच्छा, पतंग पतंग कहा है अच्छा, पतंग कोई, अच्छा, पतंग को अप्रणी दो, नजो अचाने, मुझे, आरेयो मैलूंगी, कि पकड़ो ना है मेरी , दो मूझे? अब यह मेरी है, यह तो मेह आप तो है, हमारी है अब यह हमारी है मेरी, मेरी अरे सुना, जड़ाए देना इसे पकड़ तू अरे, अरे ठीक कर रहा हूँ बे यह मेरे कबड़े भी इस्तिरी कर देना यार तेरे बाब का नौकर हूँ क्या, बूरी जिन्दिगी तुझे दूसरों पर निर्भार रहना है क्या अपना काम खुद से नहीं कर सकता है अरे भाई तो इतना गुस्सा की हो रहा है हम सब दोस्त एक ही तो है, चाहिए तो पैसे दे दूँगा यार अरे मेरे उधार के पैसे दे तो जना यार अभी तो वो मेरे पास नहीं है अबे दे यार, तू करेगा इस्तिरी अरे भाई ये लो, ये ले पकाड़े, अब तो इस तरी खर अबे तेरी तो राम सुनना, सुबह सुबह मैंने मा को फोन किया था गाउं में सब लोग अच्छे हैं, पर वो पूछ रही थी तुम लोग घर का बाऊगे कॉलेज अभी शुरू भी नहीं हुआ है, और तुझे इतनी जल्दी घर भी जाना है घर जाने में गलत के है किस गाउं से हो करीम में घर और तू तीनों एक ही गाउं के हैं अच्छा, तीनों को साथ में रहना था, इसलिए साथ में अडमिशन लिया तुम ही यह क्या कर रहे हो, हाँ जलो जाओ यहां से आउट आई से नालायक कहीं के तुम लोग क्या कर रहे हो वो में उपर पढ़ रहे थी सर सब के सब नालायक है हाँ, हर्शिता हाँ, पापा आज हम यहां से निकल रहे हैं पापा, यहां मुझे कोई परिशानी नहीं है आप एक बर फिर सोच लीजे अब मैं क्या सोचूँ सोचना तो तुम्हें है न वो फर्स दिन कोई फ्रेंस नहीं थे न इसलिए ऐसा लगा क्या है, हलो मा आने के लिए बार-बार फोन क्यों कर रही हो होस्टल में मन नहीं लग रहा क्या बाकी लोग भी तो रहते हैं न होस्टल में यहां पर अगर आ गई न, तो तुम्हारी पढ़ाई तो हो चुकी मन लगा कर पढ़ाई करो तुम्हारे और तुम्हारे पापा का रोस कनाटक है देखो अगर तुम घर आ गई ना तो चाहे कुछ हो जाए मैं तुम्हारे शादी कर दूगी अरे छोटी बच्ची की शादी कैसे कराओगी क्यों आप ये करवा दूगा अरे मैं करूँगा तो अच्छा नहीं लगेगा एक दूगी अंको ए हर्शिता ठीक से पढ़ाई कर मैं नहीं आऊंगी शादी करवाएंगी कट कर दिया तुम्हारी वज़े से वो बिगड़ती जा रही है खाओ इडली कर दो बिग्ड़ती शादी कर दो एक दो रही है कर दो दो बिग्ड़ती शादी कर दो दो आए क्यूब खो रहाँ कि यहे जी गे मतलबना का। नहीं कि अभूर स्वार। हुगु नान रिख दौन, सब्सक्टाइं कि अभ भाष प्रॉब्स, कि अभष है, जैसे अभू यह विए जीए भीड़ने का। तुझे क्या मतलब है है तुझे क्या मतलब है है तुझे कैसे पता सुभा मेरे अंडे उबालते वे देख लिया था यार तुझे बोल रहे हैं तीनों खड़े हो जाओ क्या बात कर रहे थे तुम तीनों यह कह रहा था सर कि आज हमारे हॉस्टल में अंडा करीब बनने वाला है यह इहां पर हो तुम तरी बचे से वहा है जो पढ़ा रहा हूं ऑस सींदे के बाजा है कौन सी कभी कौण साराय यही सब सोचने के रहे ने कि यह आते हो कौन सा सेक्षन है उन दोनों के ए बी सेक्षन और मुझे सी सेक्षन में जाने के लिए आपने ही बोला था यहीं सेक्षन का पता नहीं हो रागया पढ़ने के लिए silence H2O contains two hydrogen atoms and one oxygen atoms the hydrogen bond is an attractive interaction between yeah come in thank you madam why are you late uh madam go go and sit there okay so where were we I was saying H2O contains two hydrogen atoms and one oxygen atoms aap sabne note to kar liya na yes ma'am and you no ma'am कोई अपने नोट से से दे दो प्लीज हर्शिता तुम दे दो thank you okay students that's all for today okay ma'am thank you ma'am चलो चलते हैं मुझे आपको जाना यह ले जाए मैं कल लिख लूगी चलो ना होस्टल के लिए लेट हो जाएंगे बस हो गया एक मिठो कोई बात नहीं मैं कल ले लूँगी ठीक है क्या भाई इतना सीरेस हो के क्या लिख रहा है पास होकर ही मानेगा क्या अभे अइसा कुछ नहीं हा यह कल सुबह उस लड़की को यह नोटभूक वापस कर रिए ना इस लड़की को लड़की को यह कोन है यार किया कर रहा है अर्षिता, भाई, लड़की ने तुम्हें नोटबुक दिये,szystका मतलब, मामला सेट है, हमें तो किसी लड़की ने नौटबुक नही दी और तुजे लड़की ने दे दी। हेई उसने बस नोट बुक दिये मुझे उसने तुझे दी तो है ना यार हमें तो वो भी कोई नहीं देता अरे यार हम लोग एक ही क्लास में नहीं तो अच्छा नहीं लग रहा है कल से किसी तरह तेरी क्लास में आ जाएंगे क्या भाई आज तो बहुत सोच रहे हैं ऐसा कुछ नहीं यार कहीं किसी ने तुम्हें आलब भी तो नहीं कह दिया हरे इनको ए क्यों मुझे कोई नहीं कह सकती क्या है यह बस बातों का ही किंग है क्या भाई लड़कियों से नजदी किया हां है तो मेरी है लेकिन अचानक कोई बीच में आ गया यार चे इसी बात का दुख है तुमारा सेलेक्शन सूपर है यार अच्छा उसने तुमसे कब आई लब्यू कहा अब तक कहा नहीं यार कहलवाना पड़ेगा अब से यही तो काम है हमारा कमोन चल के बताते हैं let's go चलो यह है समझा तू भी ना कहां चली कि तुझे देख रहे है यार उस लड़की की नोट बुक मैंने कहां रगए कौन सी जिससे रात में लिख रहा था हो आली हाँ यार चार दिन तुझे परिशान करने के लिए नोट बुक होस्टल में चुपा दी थी यार यह लोग यहां क्या कर रहे है कल लाके दे दूँगा प्लीज लाना भूल गया अब कल बक्का दे दूँगा हे जड़ा देख के बाद कर वो मेरी है मेरी लवार हमारी क्लास में कम से कम दस लड़किया है लेकिन एक भी ऐसी हो तो काफी है सब्सक्राइब कर देख कर देख कर रहे हैं इसलिए थोड़ा डीटेल्स मिन समझने आए हैं तब्सक्राइब कर स्थार्पंत्राइब कर देख किर देख के टो खेग्टों भी विवड़किया विवना डास हूं आप सब लोग पर्पेर्ट हो हो ना प्लीज को प्लीज यह की यू Get up क्या चल रहा है First get out of my class Come on students अपने अपने नोट्स यहां टेबल पर रग दो Please, sorry अब एसी गलती नहीं होगी कल मैं पक्का ले आऊँगा मुझे अभी ही चाहिए हर्शिता What is going on? Madam Actually First get out of my class Sorry Harashita कान पकल के sorry सब कुछ मेरी वजे से हुआ कल मैं पक्का ले के आऊँगा I'm so sorry Please Please पाफ कर दो Sorry Sorry Harashita Ram और मैं गलती से उसे लाना भूल गया था वैसे अल्रड़ी मैंने उसे अभी दे दिये अच्छा मैं मान लूँ असल में क्या बात है वो बता मैं आपसे जूट क्यूं बोलूगा भाई बस इतनी सी ही बात है अब वो लड़की मुझसे बात क्यूं करेगी हे राम हाई हर्शिता वो तुम्हारी नोटबुक में कल लाके दे दूँगा प्लीज हाँ It's okay कोई बात नहीं चाय पी होगे क्या ओ-istant प्लीज हे उष्य हाँ प्लीज हाँ हुह हुए इगसे हुए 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 पिलखूं कहीं का करना चाहता हूं सब्जाया राम भाग करना ना यह यह लाओ दो भी यह देख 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 थे ओके यह यह मैं कॉंपिटिशन देख रहा है क्या अरे उसकी क्या होकाद जो आप से कॉंपिटिशन लेगा आप सीनियर हैं आप इससे बहुत आगे हैं कॉन सर प्रिंसिपल अर्य प्रिंसिपल में भाई केमेश्ट्री लेक्चरर किसलिए क्यूं बुला रहा है मुझे क्या पता सारा था मुझे करने के हान का मुगह यार है के चल कर देखतेया है केमिकल को कभी उपर कर दो ही केमिकल के लेक्चरर से मिलते हैं जब तक हम केमेस्ट्री के मास्टर से मिलके आएंगे न तब तक इनकी केमेस्ट्री शुरू हो जाएगी यार अहां यार चल आजा यार सही का तो बात तो सही है बिलकुल लेकिन अरे चल साइड में चलके बात करते हैं कहां जा रहें तुम लोग सर हम तो आभी के बास आ रहे थे बुलिये सर क्या बात है यह यह अलसो कम यह चलो अब कहांनी मुझे मत सिखाओ जाकर अपने हिंदी टीचर को सुनाओ वो सुनेंगे मैं केमिस्ट्री का टीचर हूँ मुझे सब कुछ प्रैक्टिकल चाहिए होता है क्यों तू हाथ नहीं बांदेगा क्या आजकल क्लास में आना बंद कर दिया है ना आता तो हूँ सर लेकिन हम लोग फर्स्ट इयर की क्लास में जा रहे हैं वही तो तुम लोग फर्स्ट इयर क्लास में चक्कर लगा रहे हो यही तो मेरा फ्रस्ट्रेशन है अनूश्री मडम की क्लास में क्यों जा रहे हो वो क्या मुझसे अच्छा सिखाती है तुमें सीखोगे और ये बात मैं मान जाओं चलो एक सिंपल क्वेस्चन पूछता हूं हाँ मेनी टाइपस अफ कार्बन आ दे है और वाट आ दे है इतना सिंपल क्वेस्चन में यादा तुम्हें सर मुझे पता है सर दोजा थ्री टाइपस डाइमंड ग्राफ़ाइड और पॉल्राइड वेरी गुड इस बार मा और एक सिंपल क्वेस्चन पूछता हूं पंटेन फेजी से गज़ा करे दिश्चन पंटेन हैं। पन्तेन हैं। इस आँ अरा क्यों प्रिफटन थे जाना सिंपल क्राइड प्रिफटन पार्फटन था इट्या से को थे हम्हें च्वें घ्वरी थोड़ी च्वेश्टन रख ले ऐगंस तवें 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 इसा इस पता है, sir. 16, sir. Very good. Ram, क्लास में आने के बज़ा, यहां क्या कर रहे हो? क्यों, मेडम? यह सेकेंड येर का नहीं है क्या? नहीं, sir. यह लड़का फर्स्ट येर का है. Most intelligent boy. ऐसे बच्चों को तो हमें प्रोस्थान देना चाहिए. इसलिए मैं इसे एक छोटा सा गिफ्ट देना चाहता हूं. और वो भी आपके हाथों से. शूर, sir. यह लो. थैंक्यू, मैम. थैंक्यू, sir. इस ओके. अब तुम क्या देख रहे है, Organic Fellows? चलो, बार निकलो. देख कितना अच्छा है नहीं है. तु ग्रेट है, यार. सच में मुझे यखीन नहीं हो रहा है. कितना अच्छा फोन है, यार. यार, मुझे दे. रुकना बे. अरे, मुझे दे ना. अरे, इससे अपने घर पे फोन कर सकते हैं. किसी के भी घर पे कर सकते हैं इसमें सिम है क्या बस दलवाना है तो अच्छी कमपनी का दलवाना हम जल्दी से सिम डलवाना जिससे पुरा होस्टल बात कर सके हेई सिर्फ हमारे पास नहीं दूसरे के पास भी फोन भी फोन होना चाहिए फोन मुझे दिखाओ मुझे दिखाओ मुझे दिखाओ वा कितना बढ़िया है रोज अपने घर फोन करूंगी इससे तुमारे घर में फोन है क्या हाँ है इसमें सिम नहीं है कैसे करोगी सिम नहीं है ठीक है मुझे दो मुझे हास्टल जाना नहीं दूंगी, पहले मेरा नोटबुक दे दो, उसके बाद आकर ले ना, अरे ये नोटबुक की क्या कहान है भाई, अरे वो तो फोन ले गई, हाई, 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 ये लो तुम्हारी नोटबुक ले आया हूँ, लो रख लो, बहुत दिनों की बाद मिली है, कोई बात नहीं, इस बुक की वज़े से हमारे बीच फ्रेंशिप हो गई, सच कह रहे हो, मुझे भी इस बात की बहुत खुशी है, ये क्या, आज क्लास में कोई नहीं, हाँ, कोई आया क्यों नहीं, अभी आट बज रहे है न, अच्छा ये बात है, हम क्लास में पहले ही आ गए, येस, वन से रहने दो, इसे तुम अपने ही पास रखो, ये जुबान की बात है, नोट बुक दी ना, अब ये लो, क्या रहे, ये इतनी जल्दी कैसे क्लास में आ गया, कुछ परसनल है क्या है, अच्छा, ए, वो फोन ही दर दे, अबे दे न, ए बिंदा, फोन दे दो, क्यों दे दूँ फोन, ठीक है, दे दूँगा, लेकिन बदले में तुम क्या दोगी, अच्छी, हेई, क्या बात कर रहे हो, मैनर्स नहीं है तुम्मे, नहीं है, तुम सिखाएगा क्या, चलो हर्शिता, हे, बात कर रहा हो न, बीच में कहा जा रही है, हाँ छोड़ो, उसने पकड़ा तो बुरा नहीं लगा, तो मेरे पकड़ने पे बुरा क्यों लग रहा है, पहले उसको छोड़ने के लिए बोल, फिर मैं भी छोड़ दूँगा, हेई, क्या है बे, हेई, बाई, मारे से, चलो हर्शिता, देरी तो, छोड़ दो, क्या कर रहे हो, प्रस करो पिंदा, छोड़ दो उसे, छोड़ दो उसे, क्या कर रहे हो बिंदा, छोड़ो उसे, मत बारो उसे, रुक, रुक जा, रुक जा बिंदा, बिंदा क्या कर रहे हो, बिंदा क्या कर रहे हो, बिंदा रुको, पुद बारो छोड़ो जाने दो क्या करें यो छोड़ो से पुद्धा राम छोड़ो करो छोड़ो अन क्या करो छोड़ो है जोला तुम लग वहां क्या कर रहत嘉 आठ बजे तुम लोग वहाँ क्या कर रहे थे? मुझे जवाब चाहिए! जब क्लास नौ बजे स्टार्ट होती है, तो नौ दस, नौ पंद्रह, और तुम में से कई तो ऐसे हैं, जो साढ़े नौ बजे क्लास आते हैं, तो ये बताओ, कि तुम वहाँ आठ बजे क्लास में क्या कर रहे थे? तुम वहाँ जगडा क्यों कर रहे थे? कभी सर? हाँ, हाँ, ये देवी का मेडम आई है. सर? क्या है ये? क्या आज कल आप इस्टूडेंट्स को आठ बजे ही छोड़ देती हैं? वो… हाँ? क्यों भाई? ये सब क्या हो रहा है? ऐसी बात नहीं है, सर. तो कैसी बात है, बताओ! स्टूडेंट्स कहा जा रहे हैं? क्या कर रहे हैं? इस बात के तुम्हें चिंता नहीं है? बैठ कर फोन चलाते रहते हो, क्या? नहम क्या है? हर्शिता, सर. और गाउं? राजमंद्री. और तेरा? करीम नगर. आहाँ, करीम नगर, सर. करीम नगर, राजमंद्री. क्यों रहे, बिंदा? सर. बात क्या थी? साइलेंस इस नौट दाउन, सर. इतने सालों से कॉलेज की रेपिटेशन को बचाते आ रहा हो, और तुम लोग पढ़ाई करने के बजाए लड़ाई जगड़े कर रहे हो, क्यों? चर्वीज जादा हो गई है क्या? मेरे बारे में पता है न? अब ही क्या भी टी-सी दे कर भिजवा दूँगा? सिर्फ इतना ही नहीं, कंड़क्ट सर्टिफिकेट में बैड लिख दूगा, फिलिश, जिन्दिकी खतम, लिख दू क्या? सर, हमें कुछ नहीं पता सर, हम लोग वहाँ से जा रहे थे, तो राम और हर्शिता पहले से ही क्लास में बैठे हुए थे, और सर वहाँ पर… ओके-ओके, कोई मुगरत निकाला था? ये तो लड़का है, तुम्हें क्या हो गया था? सब के आने से पहले, जब क्लास में कोई भी नहीं था, तुम दुनों वहाँ क्या कर रहे थे? तुम लोग क्या बात कर रहे थे? हा? मतलब, I think something is going wrong. तुम दुनों के बीच में कुछ तो गरबड़ है। तुम दुनों के बीच में कुछ तो गरबड़ है। तुम दुनों के बीच में कुछ तो गरबड़ है। तुम दुनों के बीच में कुछ तो गरबड़ है। Yes, है We have something हाँ, हमारे बीच कुछ है मैं राम से प्यार करती हूँ राम से शादी करूँगी और राम के साथ ही मेरे बच्चे होंगे What? क्या कर लेंगे सराप? ज्यादा से जदा टीसी दे देंगे इन सब चीजों के लिए मैं तयार हूँ I'm ready for anything and everything सच में तू ग्रेट है यार तू नुस लड़के को I love you नहीं बोला और सीधे प्रिंसिपल को बोल दिया वैसे भी प्रिंसिपल तुझे छोड़ेगा नहीं तू कहीं भी रह तुछ पर नजर जमाए रखेगा एई, उसने क्या गलत किया है? अगर कोई इतना जोड़ दे के बोलेगा तो जवाब तो देना होगा हर्शिता, सच में तुम उस लड़के से प्यार करती हो बात ऐसी नहीं है हमने कोई गलती नहीं की है प्रिंसिपल हमसे जैसे बात कर रहा था देखकर मेरा खोन खौल गया अगर कोई प्रिंसिपल ने कॉल तो नहीं कर दिया? वैसे भी तुने कोई गलती तो की नहीं है धर क्यों रहे है तू? चल जा और हिम्मत से बात कर क्या जा जाओं क्या? हाँ हाँ जा अभी कुछ दिन पहले ही बगल के कॉलेज में लफड़ा हो गया था सर ये लोग ये सब जान बूच कर कर रहे हैं या क्या सोच कर कर रहे हैं कुछ समझ नहीं आ रहा सर बच्चों का जिनरेशन बहुत बदल गया है मेडम आज कल तो ये लोग क्लास में भी नहीं आते हैं सर ये देखिए आ गई है आपकी बेटी हाँ कैसी हो अच्छी हो पापा ओके मेडम और क्या हाल चाल है अब चलो चलते हैं हाँ चलते हैं ओके मेडम ओके सर इतनी दूबली कैसे हो गई अच्छी तरह से खाना खाना चाहिए न अरे सर नमस्ते ये तुम्हारे पिता जी हैं हाँ जी अरे मैं ही हूँ सर पहचाना नहीं पहले दिन मेरी बेटी का एप्लिकेशन आपने ही तो भरा था न मुझे याद आगया सब ठीक है न इसकी पढ़ाई कैसी चल रही है पापा जी मिलते हैं तो यह आजकल की लड़किया मेरी समझ में नहीं आती हैं आई यह पापा यहां पर पेल बढ़िया है क्या हुआ पापा आप अजयानक आगए यह क्या बेटा तुम्हें पता नहीं है कल से तुम्हारी छुटियां है न, कॉलेज वालों ने फोन किया था अच्छा ऐसा है, ठीक है पापा, आप यहां बैठिए, मैं हॉस्टल से जाकर पर्मिशन लेकर आती हूँ, समान भी लेकर आजाओं सार, आपको प्रिंसिपल सर बुला रहे हैं प्रिंसिपल, क्यों हम तो गाउं जा रहे हैं दस मिनट की तो बात है, चल कर मिल लेते हैं ठीक है पापा, आप जाएए, मैं अभी लेकर आती हूँ, समान आप दोनों कोई बुला रहे हैं चलो प्रिंसिपल सर अंदर मेटिंग में हैं, आप लोग यहां बैठिए, मैं अंदर देखकर आता हूँ, आप बैठिए प्रिंसिपल सर को अभी मेटिंग में एक घंट आओर लगेगा, अगर वेट कर सकते हैं तो बैठिया नहीं तो जाएए, बाद में वो फोन करेंगे हम चले जाते हैं ओके पापा, चलो अरे भाई, लगता हो लड़की नहीं आएगी यार, चलो चलते हैं, बसका टाइम हो रहा है, मुझे उस लड़की से बात कर रही है, यार अगर उस लड़की को तुम पसंद हो तो ये बात तुम्हें बतानी चाहिए थी ना, तो फिर उसने प्रिंसिपल को क्यों बताई, श अरे यार, ये तीना आ रही है, तेरी बंदी का है, यही, उसके बोरे में ऐसा मत बोल, क्या यार, चार दिन का प्यार और दोस्पे मार अच्छा है, या, गीता, वो तो कल ही चली गई, कल, कल मतलब येस्टेड़े, येस्टेड़े, हां राम, उसके पिताजी आये थे, उसे लेकर चले गए, चली यार, बहुत देख लिया, जो होना था हो गया, प्यार करेगा तू, ए, उटा, पकड़, ये क्या, हॉस्टल में कपड़े नि दोते हैं क्या, छुटियां शुरू होने वाली थी, पता है न, वो लड़के करते हैं, लड़किया नहीं, लड़का हो या लड़की इस घर बे तो यही है ना, आपने सही कहा पापा, बशपन से ही लाड़ प्यार से इसे बिगार दिया है अपने, पापा ने क्या किया, जो किया है इन्हीं ने किया है, तुम्हारे साथ खेलने कूदने के चक्कर में, इन्होंने अपनी नौकरी ही गवा दी, अब इन्हें पता नहीं है क्या करना है और रियल स्टेट वाले पीछे पड़े हैं, छे, बापरे, कहीं प्रिंसिपल तो नहीं, हेलो, हाँ, हम पहुंच गए, बस आधे घंटे में हम पहुंच जाएंगे, हाँ, पच गए, कौन था, सीनु बाबू, करोपती का बेटा, उनकी ब पताया था ना, सब लोग पहुंच गए हैं, हम लोग अभी यहीं है, हाँ, मैं तो तयार ही, चलो, जल्दी करो, हर्शी, हम एक गंटे में लटके आएंगे, दर्वाजा बंद कर लो, बाइ, बाइ, टू, फोर, फाइफ, त्री, सिक्स, यह करीम नगर में फोन तो लगता ही नहीं है, हलो, बिनोज जी हैं क्या, आप कौन, मैं हैदराबास से न्यूटन कॉलेज का प्रिंसिपल बात कर रहा हूँ, हाँ, प्रिंसिपल, हाँ, हलो, हलो, आप कौन हो, कौन है, किस से बात करनी है, राजमंदरी फोन लगाया था, तो यह चिन्न ही कैसे कनेक्ट हो गया, हाँ, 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 इस फोन से नानी को फोन लगा सकते हैं क्या, नानी के पास फोन नहीं है न, तो भिर पापा को करें क्या, बहुत पैसे लगेंगे, वो दुबाई में न, इतना बैलन्स नहीं है इसमें, भाया, भाया, फोन आ रहा है, कौन है, कौन है, हलो, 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 कौन बुल रहा है, हलो, मैं अर्शिता बूल रही हूँ, कौन है, बिटा, अच्छा, आप बूल रही है, कुण है खाना टो हाकर जा, बाद में आके खाता हूँ, अर्य, कौन है फोन पर, फ्रेंड है, मा, हलो, हर्शिता, कैसी हो, मैं अच्छी हूँ, तुम कैसे हो, मैं भी अच्छा हूँ, हाँ, और बताओ, क्या बताओ, हलो, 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 में दूर्जिणलने मिलता है अगर हैं तो मंदिर के पास जाकर बात कर लो हे शल्लव किराआ इधर कहां यहांद पास मंदिर के पास मंदिर के पास में छा रहा है अरे वाय क्या बात है फोन तो मस्त है भाया फोन दे दीजिए मुझे आजन किसी से बात करनी है तुने खरीदा या तेरे बापने बेजा है अलो कैसी हो अच्छी हो ना अरे रुक ला अरे बात करने के लिए काली अकेले करे बात करने के लिए थाया जा जाया! जयाँ? किया कुछ पंदे मेरा पंदे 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 हुँआ! प्पंड़! हुँआ! समहल कर जाना बीटा ठीक है पापा उतरते ही फोन करना कॉलेज पहुंचते ही फोन कर दूंगी कुछ दिनों पहले प्रिंसिपल का फोन आया था उन्होंने तुम्हारे बारे में कुछ बताया मैंने ध्यान नहीं दिया तुम भी मत ध्यान देना ओके समहल कर जाना मन लगा कर पढ़ाई करना ठीक है पापा भाई भाई थ्यान रखना भाई पापा हुए हर्शिता क्या हुआ तुम अपता कॉलेज क्यों नहीं गई वो मैं अभी अभी गाउं से आई हूं बाद में चली जाओंगी तुम अखेली गाउं से आई हो क्या सभी आज मॉनिंग में आए हैं वो लोग नहीं धके हैं क्या सब तुम्हारी तरह सोय हुए हैं चली जाओंगी माम जस्ट रिलाक्स में चली जाओंगी क्या कह रही हूं समझ में नहीं आ रहा अब ही चलो प्रिंसिपल को पता चला तो तुम्हें घर भेज देंगे और तु सब्सक्राइब लेटे होगी लेकिन उणmarkt प्रिंसिपल को और एप्र सारे नोट्स जेंग हो जाएंगे माम हैं डोन टॉक जाओ यहां से तुम लोग का क्या कहना है आरे तुझे एक बात बताता हूँ भाई उस लड़की का प्रिंसिपल को इतना कुछ बोलने के बाद तुम दोनों केवल फ्रेंड्स हो ये कोई नहीं मानेगा इसलिए हम अपना-पना काम करेंगा तो अच्छा रहेगा हाँ यार इस प्यारवार से दूर रहते हैं लड़की है इसलिए छोड़ दिया नहीं तो चमड़ी उधेर देता इस मीटिंग का आयोजन इसलिए क्या गया है कि इतने सालों से हमारा ये कॉलेज इस स्थान पर है यानि नंबर वन कॉलेज है उसकी वज़े है ट्रस्ट माबाप का विश्वास और उसी विश्वास की वज़े से लोग दूर दूर से आकर हमारे कॉलेज में अपने बच्चों का एड्मिशन करवाते हैं यही हमारे कॉलेज का स्थेंथ है इसी वज़े से दिन बद दिन हमारी जिम्मेदारियां बढ़ती ही जा रही है तो इसी लिए हमारे कॉलेज में छोटी-छोटी बातों पर ध्यान देना चाहिए यह मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ लेकिन आजकल हमारे कॉलेज में डिसिप्लीन मुझे लगता है थोड़ा डाउन हो रहा है आपकी क्या राहे शास्त्री जी ठीक है सर तो आप सब लोग इस पर ध्यान देंगे यह सर इसलिए आप के लिए सॉरी हम सभी लोगों के लिए स्टूडेंट्स के लिए कॉलेज के लिए टोटल डिवलप्मेंट डिसिप्लीन के लिए आज से मैं कुछ रूल्स बदल रहा हूँ महरबानी करके शायद वो आप लोगों के लिए मुश्किल हो सकता है लेकिन मैं विनतिक करता हूँ कि आप सभी लोग इसे फॉलो करना और दूसरों से भी फॉलो करवाना क्या कहते हो यस सर तैंक यू बहुत अच्छा बढ़ रहा हूँ कि अच्छा लगा ना ए बबलू क्या है ये मुझे इंग्लिश नहीं आती भाई पर मैटर बहुत सीरियस है तुम लोग खुद ही पढ़ लो सीरियस? हाँ बॉइस एंड गर्ल्स कुड नोट टॉक एट कोलेज मर गए हाटो हाटो रे हाटो रे क्या लिखा इसमें? कुछ नहीं यार कल से लड़के और लड़के एक साथ घूम भी ने सकते और बात भी नहीं कर सकते साथ में घूमेंगे और बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? प्रिंसिपल का पारा हाई हो जाएगा? सोचा था 10th पास करने के बाद कॉलेज जाके कॉलर खड़ा करके घुमेंगे पर यहां तो हमारी जेल जैसी जिन्दिगी हो गई है हम पारा हम कॉलेज के लड़कों के कोई इज़त ही नहीं है हाँ भाई आपने सही कहा, कोई इज़त नहीं है असल में college के बारे में कुछ और ही सोचा था, हमारे गाउं में शुवा college ऐसा होता है, वैसा होता यह बोलता था, और यहां enjoy तो कुछ होता ही नहीं है, अरे लड़कियों से बात नहीं कर सकते क्या, छै, अरे यह सब इसकी वज़े से हुआ है, मैंने क्या किया है, अरे प्रिंस अरे पापे, वो मार देंगे मुझे, सौरी बोलने के बाद मी मार देंगे क्या, कुछ भी बोलते रहते हो भाई तुम, है, उसके लिए नहीं यार, अगर मैं उस लड़की से बात करूँगा और किसी ने देख लिया तो दिक्कत हो जाएगी यार, भाई, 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 भा कमाती, मैं כ wirा अएग ठर्ड़ी, चैया है यारन करना आ कारे ठो यवू incredible की पाई आएफी बोलके सबीज़, उसके साह आएगाई, मैं भी करने कोचा, म giàरें प्युक्त। वाईत्यों, है झास बाने इसका है प्क्स्टेस है आँ जो कर भाईड हिसित रचीं.. प्रक्रच्ट करने था अंग शेयुखर थे बातो यूच्छ वेलों प्रेख़्य क्यों वेलों करूप्यों प्रूच्छ कर दो कर में दो यहार यहार है क्या चल रहा है कुछ नहीं सर हुआ है I want to meet you हुआ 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 है थे नहीं है और है थे मितर्ण साना है पास करो है यह पास करो ठीक है यह ले ये ले पास कर पास कर ये ले तो दो कि बेटा हम जाएं क्या हाँ ओके अंकल चलो हुम कैसे हो तुम एक्जाम से न तो थोड़ी टेंशन हो रही है हम बात नहीं कर पारे बस इस बात के टेंशन है मुझे मुझे भी लेकिन एक्जाम कंप्लीट होने के बाद घर चले जाएंगे ना हां अगर सेकेंड यर भी खत्म हो गया तो इस स्कॉलिस से ही चले जाएंगे इस बात का दुख है मुझे उसक कुमसे एक बात पूछो कुछा तुम्हे मुझे से कुछ कहने का मन नहीं है है लेकिन क्या है рай बुलो बोलो नय तुम पहले तुम बोलुंह उराज है करते है यदि आ लाभ यू मैं भी बोलना चारा था, लेकिन पहले तुमने बोल दिया, ये तुम्हारे लिए है सारे सब्जेक्ट कम्प्लेट करना है, कुछ भी नेगलेट मत करना है, हर बार की तरह हमारा कॉलेज नंबर वन की पोजिशन सारी सर, हां सर, प्लीज माफ कर दीजे सर, अग्रेशन में आकर मैंने आप से वैसे बात की, अब मुझे बुरा लग रहा है सर, दुबारा आपको शिकायत का मौका नहीं देंगे सर, प्लीज फॉर्गिवस सर, सर, क्या हुआ यार फीवर है भाई तो फिर कॉलज नहीं आएगा मेरा कच्छ जा है ? मुझे क्या पता ? आरे तेरे कच्छे के बगल में तो सुखाने के लिए दो शोड़ा था इसलिए तो गायब होगे है मेरा कच्छ तुने पेना है क्या ? थू थू कर रहा है ? यह क्या कंब लोड़कर अभी तक सो रहा है कॉलेज नहीं जाएगा क्या फीवर है यार अच्छा यार इंडिया का वंडे मैच है नाच तू सच में इसको बुखार आया है यार किर्किट फीवर वो कॉलेज नहीं आने वाला है तूसका अंडर वेयर पहन ले ची तेरी तो है आप चुपो मत मैं समझ गया बाहर से देखने से कोई मतलब नहीं है अंदर आ जाओ अब पता नहीं क्या करेंगे अच्छा ओची आओ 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 बैटाओ आज कल क्रिकेट के दिवाने बहुत हो गए है भाई गमाण कमान कमान प्रोसिट कमान प्रिंस्पल ने सुन लिया तो सब को दर्वाजा बंद करें कुटेंगे मुँ बंद रखो और देखो येस येस ये कम ओन कम ओन कम ओन येश्ट अच्छे हुँँ इद आप हैं है आए है कि अप्रॉडरी यजय ओिर यह आफ कि मतोरा दब इसे जडत.. लुआ है कि व्युआ है अजूर्शिता है अधिन है मैं श्कत नहीं हुआ है बड़ो तेन दूलकर के आउट होने के बाद क्या देखें सर अजीब लड़का है यह अरिया लुआ है अरिया अच्छड माना था है किया है जー जल्दिपता हो, चलो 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 अले सर बटेटव है चलो ने किलो जल्दि दिखा हूं। इस इस माइ पैलस। यह इस तरह से क्यों बिख रहा हुआ है? बॉइस हास्टेल है ना? ऐसा ही होता है. तुम्हारा वेट कॉन सा है? वो रहा. ओके. वैसे आज कॉलेज क्यों नहीं आए तुम? फीवे. सच में ना? देखो ना? राम. राम. हरिष्टा. हर्ष्टा. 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 बहुत अच्छा था. हर्ष्टा. वो क्या है? हर्ष्टा. शेस मैं फ्रेंड. यह यह क्या कर रहे? फ्रेंड है यार. तेरी तो किसी सर ने देख लिया तो? हर्ष्टा. किशोर एंड धनुष. चलो टिकेट लेते. हां यह बैटो. फिल्म अच्छी थी ना? बहुत अच्छी थी. ए यह कॉलेज आ गया. बस बस यही रोख दीजे. यही. डर लग रहा है ना? यह डर लग रहा है. पता नहीं क्या होगा? चलो मैं तुमें चलाता हूं. अरे चलाता हूं ना मैं चलो. अरे आओ तो सही तुम चलो. राम. आओ अरे चलो. आओ, आओ यहारआ. अरे आओ सही, चलनो. नई, तुम माओना अरे चलो. Easy, बज़ऑ. क्या करे यहार, यहार थी, टुनमें आओ चलो. प्रेट, यहार, क्या करें तुम तुमें जनाना थे है वाहार खिए अपना हाथ दो आजाओ आजाओ क्या कर रही हो अज़ता आजाओ जल्दी आराम से जल्दी करो जल्दी आजाओ आजाओ रगो राम पकड़ो राम मैं थोड़ी खर देता हूँ आजाओ चुड़ो अब लोगो ने उससे तुझे गया ओबर क्या कर रहा है तुम्हें इससे क्या हर्शिता आओ तुम चल्दी आओ राम ऊपर खीचो आजाओ आजाओ चल्दी आओ राम राजाओ भी पार करवाटाओ राम चल्दी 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 चल् जज घएए पोहु हाए साया पिल के दो हाए पिल कर दोस्ते है भुग है? जब डिल कोई वीए राए हिए पिल अजगा पिल कि अज़े खोम खोम धोस्ते है जज़ क्यों वोरार वाह जप एक आाल इज़ कोई पिल किपल नदे तोपक उस ताया झाल्पूू। खचो ुआ रखना हूँ हुआ! हुआ राभ राभ जब प्रहें जब पुआ रखना हम बनुआ राभ जब पिस फूँआ पिस पर राभ अक्षकर को बनुआ अ तू हुआ है शेय अदर कैसे जाए इसरा आजा हो मेरे साथ कोई दरवाजा करकड आ रहा है देखना अधियार किशोर उठना यह क्या यार वो लेडी सोस्टल का गेट लॉक हो गया है यार वैसे भी तुम्हें यह ज्यादा देर रुकना नहीं चाहिए अंदर आजाओ वैसे तो इतनी देर तक क्या कर रहा था होस्टल का वाड़न चेक करने आता है पता है ना एक काम करो तुम दोनों अलग अलग बैट पर चादर ओड के सोजाओ अगर होस्टल वाड़न आकर देख भी लेगा तो सक नहीं होगा और वैसे भी सुबह पांच बजे गल्स होस्टल लेकिन तुम लोग हमें कुछ नहीं होगा हम ओपर रहेंगे तुम समलकर रहना ठीक है ठीक है ज़िए जुछ नहीं होगा अरे कैसा फाल तू लड़काई ये आधि रात को लड़की लेकर आगिया यार कोई बात नहीं यार ए क्या कोई बात नहीं अगर होस्टल वाटन देख लेता तो वो भी बात सही है यार कल तो एकजाम है ना तुने पढ़ाई की है क्या ज्यादा होशियार बनने की कोशिश मत कर, अभी पढ़ाई करें क्या, अगर अभी हम पढ़ाई करेंगे तो कॉलेज में और मैं स्टेट में फर्स्ट हूँगा, ज्यादा स्मार्ट बनने की कोशिश मत कर, यार हमें पास होना तो बस एक ही रास्ता है मारे पास, क्या है बो, क मुझे नीन्द आ रही है, सोजाओं क्या? सोजाओ? ओके, गुदनाइट श्ष्ष् राइस बहुत तुझे कुछ मिला थेख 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 शाइद यह है आदेख थेख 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 यही वाला है कुल था इससे तो हम पास हो जाएंगे यार पास नहीं होगे, फर्स्ट आएंगे यहाँ पर तुम लोग क्या कर रहे हो? कुछ बोलते क्यों नहीं? सर क्या है यह? सर, कल वो हमारा एक्जाम है ना सर तो? एक्जाम के लिए तैयारी नहीं की सर तैयारी नहीं की मतलब? क्या कोशन पेपर चोरी करोगे? चोरी करोगे चोरी करोगे क्या? इतनी हिम्मत तुम लोग हो की? कि मेरे केबिन में चोरी कर रहे हो? यह कबसे कर रहे हो तुम लोग? कर दो में चोरी कर चोरी कर दो कोई आया कोई दुद्वाजे पर है क्या करूँ इतर आओ यहां चुप जो इसके पीछे चल्दी जाओ बाहर मनतिंगला अंदर जाओ हॉ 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 चल्द दर्वाजा खोलने में तना समय क्यों लगा हाँ इनका बैक बाहर फेक दो इनकी निम्मत तो देखो रात में प्रिंस्पल के केविन में आकर कुश्चन पेपर चोरी करते हैं इनकी तो अब तू सोच क्या रहा है तेरा भी बैक बाहर फेकू क्या प्रिंसर क्या बहुत है आपकर दीजिये घ्राइए पड़श प्रिंसर आप आप क्या हूआ आप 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 बढ़िया है बहुत बढ़िया है तुम्हारे दोस्त कोशन पेपर चुराते हैं और दूसरा लड़की को लेकर राता है वाट इस इसे क्या लौश समझ के रखा है सारी हदे पार कर दी क्यों शेरद हॉस्टल में इतना सब कुछ हो रहा है तो तु करता क्या है आखों पर पट्टी बंदी भी है क्या अंदा है क्या मुझ से आवाज निकालेगा तो शरीर से जान निकाल दूँगा अब तू क्यों रो रही है ओ सारी डिस्टर्प कर दिया न इससे प्यार किया है इससे ही शादी करूँगी इससे ही बच्चे पैदा करूँगी पर पता नहीं कब करोगी लेकिन अभी तो गुल खिला रही हो चलो चलो सर देवी का मेडम सर ए हर्शिता तुम यहां क्या कर रही हो यह फिल्म देखकर आई है फिल्म? और यह अकेले नहीं गई थी एक लड़के के साथ गई थी फिल्म देखने ए तेरी इतनी हिमत इस्टॉप इट इन सब की वज़े तुम ही हो मैं? यस बच्चे कहां जा रहे हैं? क्या कर रहे हैं? यह जानने के जिम्हेंदारी तुम्हारी नहीं है? तुम लोगों को इसलिए रखा है न कि सोने से पहले सारे रूम स्ठीक से चेक करो अकल नहीं है क्या? मैं अलट थी सर हर महीने तनख्वा तो लेती हो ना? थोड़ा काम भी कर लिया करो लेट्स मीट टुमोरो मिटिंग ओके सर तुझ में जरा भी अकल नहीं है? अट्रा साल की भी नहीं हुई और लड़के के चकर में पड़ गई अपने माबाप को बोलती तो शादी करके भेज देते क्यों मेरी नौकरी खत्रे में डाल रही हो? चलो पांस सो स्टुडेंट्स, दो वाडन, चार सेक्यूरिटी गार्ड्स, बीस लेक्चरर्स, एक प्रिंसिपल, एक इन चार्ज, दस अकाउंटेंट है इस कॉलेज में लोग मेरे सामने खड़े होने से भी डड़ते हैं ऐसे में तुम दोनों को मेरे खिलाप जाने की हिम्मत कहां से आ गई? रात में फिल्म देखना, दोपहरे में कॉलेज बंग करना, प्यार के नाम पर लड़कियों के पीछे भागना, मौका मिले तो लड़कियों के साथ होस्टेल में समय बिताना तुम लोगों ने मुझे समझ क्या रखा है? वाट आर यू थिंकिंग अबाउट मी? हाँ सर, आप जो कह रहे हैं वो सच है सर, हमने जो किया है वो राइट है या और रॉंग है, वो हम नहीं जानते हैं, लेकिन हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं सर, अगर जियेंगे तो हम दोनों साथ में जियेंगे सर, नहीं तो साथ में ही मर जाएंगे सर, आप चाहे था वो लड़की ही ऐसी है पर तुझ में भी बहुत हिम्मत है इसी लिए तुम लोग कॉलेज में नंबर वन बन गये हो पढ़ाई में नहीं प्यार करने में इस कॉलेज से निकलने वाले हर स्टुडेंट्स का अगर रिमार्क होगा कंडक्ट में तो मैं बैड लिखकर साइन क करूंगा खुशी से जाकर जी लेना कि अग्यां कि सर्माइस्टे सर अगर्ण कि सर्ण क्या बात है इतना अरजेंटली बुलाया क्यों आपको आपकी बेटी ने नहीं बताया बहुत पूझा पर नहीं बताया सर कैसे बताईगी ए कोई अच्छा काम करते तो बताती ना क्या किया है सर बताये हमारी बेटी ने ऐसा क्या किया है आप ने अपनी बेटी को यहां पढ़ने के लिए भेजा था ना पर वो यहां क्या कर रहे है यह पता है एक लड़के के साथ फिल्म देखती है और रंगरलिया मनाती है आपकी बेटी यह क्या बात कर रहे हैं सर आप हमार अपने बच्चे मासूम ही दिखाई देते हैं, उनके बारे में कुछ भी बोलो मानते नहीं है, क्यों शरत देविका, कुस तो बताओ, हाँ सच बात है, हम आपसे जूट क्यों बोलेंगे, कैसे संसकार दिये हैं अपनी बेटी को, किसी से भी नहीं ड़ती है, ये, सबको हमें मारनी की बात कर रहे हो, अगर गलती से भी अपनी बेटी को कभी मारा होता, तो आज बात यहां नहीं पाउस थी, पहले भी फोन करके तुम्हें बताया था, लेकिन तुमने ध्यान नहीं दिया, चार लोगों के सामने तुम्हारी बेज़ती होगी, इसलिए असल बात नहीं बताई, अब बताओं क्या, क्या आखिर में क्या हुआ है, बता है आपकी बेटी ने क्या किया है, पूरी एक राट तुम्हारी बेटी एक लड़के के साथ उसके रूम में सोई है, मा, मैंने कोई गल्टी नहीं किया मा, बस प्याह किया है, मा, मेरी बात पर भरोसा कीज़े मा, सुनिए मेरी बात पर, प्यार किया है, कह रही है, अकल धिये क्या तुझे, ये तो ने क्या कर दिया, हमारे बारे में ज़रा भी नीसोचा, मत पारो इसे, मेरी बेटी गलती नहीं कर सकती ये क्या कर दिया तुने, बच्पन से तुझे पलकों पे बिठाके रखा था मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, बेटी गलती कर दी है तो मा को सुनना पड़ता है पर तेरे लिए तो तेरे पापा का शुखा होगा, हमारी इजद पिट्टी में मिला दी इसने, मत मारू, मत मारू, जो हो गया सो हो गया, अब और पढ़ने की ज़रूत नहीं, चलो हम अपने गाओं चलते, जाओ अपना सामान पेकर के लाओ, जाओ, तुमसे ही कह रहा हूँ, प्रिंसिपल सर, हाँ, मेरी बेटी ने भले ही प्यार किया होगा, पर वो कभी मेरी इजद पर आँच नहीं आने देगी, मुझे इतना भरोसा है, मैंने उसकी परविरिश की है, बच्चे माबाप को हमेशा प्यार देंगे, ये पता नहीं मुझे, लेकिन माबाप अपने ब जादी उससे नहीं करवाओंगा क्या, लेकिन हाँ, बस थोड़ा टाइम चाहिए मुझे, आप लोगों की बाते मानकर उसे गलत मान दू, इतना ना समझ नहीं हूँ, मैं, वो मेरा घुरूर है सर, चलता हूँ, सच में, आपका प्यार बहुत महान है, लड़कियों के पैदा होने से दुखे होने वाले पेताओं को तो देखा है, लेकिन बेटियों से इस तरे प्यार करने वाला, मैं पहली बार देख रहा हूँ, चलिये, चलिये, स्टॉप आगे, उतरिये, जल्दी कीजिए, जल्दी, बैस साब आपका बैक अठाईयों, लेजाए जल्दी, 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 चलो, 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 अफेर वाद पहुची गए, बहुत खुशी हूई साथ, आपके साथ सफर करने में, चलता हूँ, मेरी ब क्लीफ कर रहे हैं सर बेटी के गहरे प्यार के बारे में बताया पिता को देख लिया तो बेटी को भी एक बार देखने का मन है यहीं पर भाई रोक दो रोको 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 कालेज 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 नहीं मेरे बेटी को बुला दो मुझे उससे मिलना आप वहां पर बैठी है हाँ ठीक है हाँ आई यह सर कि अज़कर स्टूटेंट्स में कोई डिसिप्लीन ही नहीं है मैडम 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 हां नमस्ते नमस्ते आप कैसे नमस्ते सर कैसे हैं मैडम हर्षिता को भेज दीजे ना उससे मिलकर चलाओ जाओंगा एक बार बुला दीजे ना यहां यह बहुत समय हो गया मैडम ठीक है सर मैं भेज़ती हूं आप बैठिये आप बैठिये मैं भेजता हूं ठीक है चलिए बैठिये दो क्लास तो मैंने ले लिये हैं अरे सर सर नमस्ते मैं हर्षिता राजबंदरी की लड़की है हर्षिता के पिता जिना आप ठीक है ना बढ़िया हूं सर मेरी बेटी को बुला देंगे सर उससे मिलना है मुझे बहुत देर हो गई हमें आयो हुए आपकी बेटी हाँ हाँ ठीक है आप यहाँ पर बैठिये मैं भेज़ता हूं अजीब मुसीबत है यह बहुत अच्छे टीचर है लगता है यहाँ आपकी जान पेचान बहुत अच्छी आँ मैं जब जब आता हूं सबसे यूहीं बात कर लेता हूं ना इसी लिए यह सब क्या हो रहा है आपने इतने लोगों को का लेकिन किसी न आपके बेटी को नहीं बुलाया बुज़र्ग इंसान को इतनी देर इंदजार करवा रहे है इन लोगों में थोड़ी भी अकल नहीं बचिये क्या आज है आप रुकिए मैं डारेक्ट प्रिंसिपल से बात करके आता हूं ठीक है मैं भी आता हूं ने ने आप रुकिए हर्शिता है क्या हां सर राजमंदरी जी की लड़की है अब क्या हुआ सर प्लीज एक बार बुला दीजे न बस थोड़े दिर बात करके चले जाएंगे अगर होगी तो बात करोगे न मैं यह मतलब क्या हुआ सर अ काहां जा रहे हो रां यहां एंपंक। इतना कुछ हो रहा है और तुम मुझे बिना बताई जा रहे हो हमने सिर्फ इसी लिए प्यार किया था क्या सॉरी हर्शिता मुझे छोड़ दो मुझे जाना होगा राम यहां पर सबका कहना है कि मेरी गलती है यह मेरी अकेले की गलती है मुझे जाने दो राम बिना जवाब दिये जा रहे हो तुम हम खामोश है इसलिए हमें गलत ठैराया जा रहा है राम प्रीज राम मच जाओ तुम्हारे विरा मैं जी नहीं पाऊंगे मच जाओ राम ची शर्म नहीं आती बढ़ने के लिए बेजा था तुम इसके प्यार में पढ़ गई यह सब क्या है हर्शिता बच्पन से तुम्हें पलकों पर बिठाकर रखा हमारी इसलिए नाज़ों में रखकर तुम्हारी परवरिश्की इसलिए तुम मुझे यह तगलीव दे रही हो मैं अपने गाओ में सिर उढ़ा कर इज़त से कैसे जीपाऊंगा यहां इतने सारे बच्चे उनमें से किसी एक ने भी ऐसा नहीं किया और तुमेरी बेटी होकर ऐसा कर रही है बहुत हुआ जाओ अपना सामान लेकर आओ पढ़ने की जरुवत नहीं है जाओ आखे नम ना हो सुनने आरा यू दूर ना जाना ओ मेरी जाओ मैं तो तेरी थी तो सुन लेना किसमत ये कैसी अपनी आरा देखो न जाना दिल ये मानी ना ऐसे न जाओ और उक भी जाओ ना मैं तेरी थी ना रहने सकती एक पल भी हम ताजने ने सकती आखे नम ना हो सुन ले आरा यू दूर ना जाना ओ मेरी जाओ मैं तो तेरी थी तो सुन लेना किसमत ये कैसी अपनी आरा देखो न जाना दिल ये मानी ना ऐसे न जाओ और उक भी जाओ ना मैं तेरी थी ना रहने सकती एक पल भी हम ताजने ने सकती मैं तेरी तो सकती कर दो, पर दो, ब माँ चारो दो, भाल डो, फिद का लैं कि आई गुडराओन जा कर दो, कि भालका इस दो, जड़े, कि पलिज पे माँ दो, ऑग बालका ओले हां, भालका भालका इस वजगा की अपराओने को एम अल्द एालका पना कसाव हैं. ऐख वत जँ़ा आगा, क्यांवा, पेशा रिक, सूवा। क्योंडरे निवा पॉंज़ा, विया जो, जुन श्लोटेवा रिण्सेधल कर दो अै сложно, यू но क्योंने, जुलोuna क्यों निल्य क्यों बत्हुरू क्योंिक रिण dusty, ल्यू увुद, क्यों दो अरे ये क्या कर लिया अरे ये क्या हो गया इसा क्यों किया कर लिया इसने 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 इस तू है ना ऐसे जाने से पर उच्छे भी अब तुझे कहां मैं ढूनों तू कभ लब आएगे पुल देखे जैसे तुझे बोलो तू लोट के आप क्या अब कर दू कि तू लोट के किसे रहेंगे कहां तुझे डूदू तू जाने ना किसी भी ने तू कोई तू नहीं सुझे कैसे तुझे बोलो तू लोट के आप क्या अब कर दू कि तू लोट जा तू ना जाना कैसे रहेंगे कहां तु जड़ी कोई ये बता ना ये प्यार जानना किसी की में ये पात कोई ये बहीं संचे उनकी बीटी मर गये ये बात उनको पता नहीं है क्या उनकी आखों के सामने ही उनकी बेटी की मौत हो गए इसलिए उनकी मानसिक स्थिति बिगड़ चुकी है वह इस भ्रह्म में हैं कि उनकी बेटी जिन्दा है इसलिए वह कॉलेज की छुटियों में अपनी बेटी को ले जाने के लिए यहां पर आ जाते हैं यह सब उस लड़के की वज़े से हुआ न वह उसे धोका देकर चला गया इसलिए उसने आत्मत्या कर ली नहीं सर उसकी मौत कब एक लौता कारण वो लड़का नहीं है सर हम सब उसकी वज़े हैं खास तोर पर मैं मैं उनके प्यार को समझ ही नहीं पाया जाने से पहले तुझे एक बात बताता हूँ असल में तू यहां क्यूं आया है तेरे माता पिता कितनी परेशानी उठाकर तुझे पढ़ा रहे हैं तुने इसके बारे में कभी सोचा है वैसे भी तुझे लड़कियों के अलावा कुछ सोचने की फुरसत ही कहा है जो उनके बारे में सोचेगा घर में तेरी मा बहन किस हालत में जी रहे हैं इसके बारे में तुझे कुछ पता है दुबई से तेरे पिता जी उन्हें कितने दिनों से फोन नहीं किया हैं ये तुझे पता है उन्होंने एक बार भी क्यू फोन नहीं किया है इसके बारे में कभी सोचा है दुबई में तेरे पिता की मौत हुए दस दिन हो चुके हैं ये आब क्या बात कर रहे हैं سर मेरे पापा मर नहीं चकते हैं तेरे पापा की लाश को यहाँ लाने के लिए उनके पास पैसे नहीं है इस बात से वो कितने परिशान है, इसका तुझा एसास भी है चोटी सी घलती करने पर भी मैं पैरेंट्स को बुलाता हूँ और तुने इतनी बड़ी घलती किये फिर भी वो यहां नहीं आये है और मैंने यहां उन्हें क्यों नहीं बुलाया तुझे पता है उसकी वज़े है तेरे पिता की मात और ये बात तुझे पता चलेगी, तो तू कहीं एक्जाम में डिस्टर्ब्ड न हो जाए, इसलिए तेरी माँ ने कहा कि उनकी लाश आने तक उसे मत बताना मुझे माफ करदीजिए सर, मुझे माफ करदीजिए मैंने गलती कर दी सर मुझे ये प्यार व्यार के चकर में नहीं पूरा सर मुझे बस अपने गाउ जाना है सर मुझे जाने दीजे सर मुझे जाने दीजे मुझे अपने गाउ जाना है सर मुझे जाने दीजे सर बहुत कठोर बरताव किया है मैंने बहुत परिक्षाएं ली है, मैंने, मैंने, मैंने सोचा कि सुधर जाएंगे वो लोग, लेकिन इस तरह से जाम दे देंगे, ये नहीं सोचा था, कभी नहीं सोचा था, वो जाम दे देंगे, बहुत पहले ही मर गई वो, लेकिन, जब जब मैं उसके पिता को देखता हू मैं तब तब मरता हूं सर तब तब मरता हूं ठीक सर मैं चलता हूं अरे अरे हलो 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 सर नमस्ते कैसे हैं सर मेरी बेटी अभी तक नहीं आई कॉल कर रहा हूं तो फोन नहीं लग रहा है बेटी परिक्षा की तयारी कर रही है तो उसे डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए हो परिक्षा की तयारी कर रही है तब डिस्टर्ब में करूंगा वो अच्छे से पढ़ाई करें बहुत पढ़ना है उसे सर बेटी के लिए कुछ मिठाईया लेकर आया हूं उसको दे देगा मन लगाकर पढ़ने के लिए कहिएगा मैं चलता हूं बसका टाइम हो गया सर आप आएंगे आप जाए चलता हूं सर मेरी बात मान कर यह चले जाते हैं पता नहीं आखिर ऐसे कब तक यह जिएंगे इनको ऐसे ही जीने दीजे सर इस दुनिया से विरक्त होकर अपनी बेटी की दुनिया में प्यार करने वाले का प्यार मर सकता है लेकिन जो परवरिश करता है उसका प्यार कभी नहीं मरता प्यार करता है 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 अजार करता है प्यार करता है लेकिन एक आपना झार्ड़ा